मेजर एंड माइनर स्केल कैसे समझें? जी हाँ दोस्तो, बहुत सारे लोग गाने भी बजा लेते हैं, भजन बजा लेते हैं, सब कुछ बजा लेते हैं, लेकिन उनको स्केल की नॉलिज नहीं होती है, कि जो गाने हम बजा रहे हैं वो major scale में है या फिर minor scale में है दोस्तो बहुत बड़ा सवाल है तो दोस्तो आपको एक छोटी से example से मैं समझा दूँगा कि scale किस तरह से पहचाने जाते हैं बहुत आसानी से आप समझ जाएंगे तो आईए दोस्तो आपका ज़्यादा समय ने लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं हेलो नमस्कार दोस्तो वेलकम टू मैं चैनल ए एम के संगीत दोस्तो मैं आपको मद्य सब्तक में सबसे पहले समझाना चाहता हूँ तो मद्य सब्तक की पहली काली सी सार्प इस बटन को ध्यान में रखिएगा यहां से सबसे पहले आप मेजर सकेल समझेगा दोस्तो सबसे पहला काम आपको समझना है मेजर सकेल के अंदर जितने भी स्वर यूज होते हैं वो सुद होते हैं यानि कि यहां पर कोई भी तीबर और कोई भी कुमल यूज नहीं होता है तो यहां से मेजर स्केल की सरगम बजाईएगा सा रे गा मा पा धा नी सा सा नी धा पा मा गा रे सा दोस्तों यह हुई हमारी सुद्ध सरगम जिसे हम बोलते हैं मेजर स्केल अब major skill हमने इस बटन से आपको बताया तो इसी बटन से आपको minor skill भी समझना है major skill के अंदर हमने बता दिये कि सभी स्वर सुध हैं अब minor skill कैसी समझेंगे minor skill के अंदर गा, धा और नी तीन स्वर आपको कुमल यूज़ करने होते हैं और आपका बन जाता है minor skill तो कैसे करेंगे सा-रे-गा-मा-पा-धा-नी-सा यह हुआ आपका minor skill major skill में सुद्ध गा यूज हुआ था लेकिन minor skill में कुमल गा यूज हो रहा है और minor skill में कुमल धा यूज हो रहा है कुमल नी यूज हो रही है यहां पर सुद्ध नी यूज नहीं हो रही है यह difference आपको समझना है तो कैसे समझेंगे minor का सा रे गा मा पा दा नी सा अब रोह में जाएगा सा नी दा पा मा गा रे सा इस पहली काली से मैंने आपको दोनों स्केल समझाए दोस्तों जब आप पहली काली से दोनों स्केल समझ सकते हैं तो आप किसी भी बटन से दोनों स्केल समझ सकते हैं और स्केल को समझना क्यों जरूर है मैंने पहले ही आपको बता दिया स्केल समझने से हमको यह पता लगता है कि जो गाना हम बजा रही है माइनर स्केल में है या फिर मेजर स्केल में है क्योंकि दोस्तों दोनों स्केल के गाने अलग अलग होते हैं माइनर के अलग होते हैं और मेजर के अलग होते हैं अब इस बटन से हमने बता दिया अब आपको यही फंडा यद कोई आपसे बोलता है इस बटन से यानि दूसरी का गाली से मेजर स्केल लगाई ए तो आपको यह ही फंडा यहां पर यूज्ज करना जैसे हम ने कि यहां से बताया था कैसे करेंगे सभी सवर सुधी यूज़ करने यहां पर भी आपको तो देखी एक वार सा रे गा मा पा दहा नी सा बैक में जाईएगा सा नी दहा पा मा गा रे सा ये उसका हुआ मेजर स्केल दूसरी काली का अब इस मेजर स्केल में आप ये कॉर्ड दावेंगे जब सिंगर आपसे बोल दे मेजर स्केल दूसरी काली का लगाईए इस वाले कोड को प्रेस कीजिएगा और वो कोई सा भी गाना गाएगा आपको इसी स्केल में बजा देना है आपका काम पक्का हो गया अब यदे सिंगर बोलता है कि नहीं यहां पर आप दूसरी काली का माइनर स्केल लगाएए तो माइनर स्केल में वही फंडा यूज़ करना है जो हमने अभी आपको बताए था गा धा और नी तीन बटन कोमल यूज़ करने है तो कैसे करेंगे यहां से देखिएगा सा रे गा मा पा धा नी सा सिंपल हुआ सा नी धा पा मा गा रे सा और माइनर स्केल का कॉड़ आपको क्या प्ले करना है वन टू थ्री यह वाला यदि सिंगर बोलता है माइनर स्केल दूसरी का लिगा तो यह वाला कॉड़ प्रेस करेंगे और मेजर का बोलता है तो यह वाला दोस्तों कॉड़ भी अलग अलग होती है जो scale आपके समने बोला जाए वही code आपको use करना है तो minor and major scale का ये funda आपको समझना है और इस funda को समझने के बाद आपका level संगीत के अंदर बहुत अच्छा हो जाएगा आपको हमेशा याद रहेगा, हमेशा पता रहेगा कि minor scale कौन सा है, major कौन सा है, किसी भी singer के साथ आप आसानी के साथ keyword, harmonial, प्यानों कुछ भी बजा सकते है तो दोस्तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको दो बटनों का example दिया है कि दो बटनों से minor and major scale आप कैसे समझे मैंने आपको समझाया, इसी तरह से आप किसी भी बटन से minor and major scale लगा सकते हैं, सिर्फ आपको code प्रेस करना है और स्वर वही यूज़ करने हैं, तो दोस्तो इस वीडियो के अंदर फिलाल इतना ही वीडियो पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही घंटी वाले निसान को जरूर दवाएं, ताके हमारी आने वाली हर एक वीडियो का notification आपको मिले सबसे पहले और आप देख सकें, दोस्तो इस वीडियो में फिलाल इतना ही कमेंट वक्स के अंदर अपना नाम जरूर लिखिए, चलते हैं, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वुडियो में, तब तक के लिए टाटा, बाई-बाई, टेक कियर